हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? उम्मीद कर रहा हूं कि बहुत ही बढ़िया हो गए और जो आपके एग्जाम्स हैं वो भी अच्छे जा रहे होंगे। सर बिल्कुल। तो आज है ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ नवंबर 2020 और अगर मैं सीए इंटरमीडिएट की बात करूं तो सर हमारे तीन पेपर जो हैं वो यहाँ पर कंप्लीट हो चुके हैं। पेपर नंबर वन था हमारे पास अकाउंट्स का, उसके बाद पेपर नंबर टू था हमारे पास लॉ का, और मज़ेदार बात सर पेपर नंबर थ्री हमारे पास Cost Accounting का था, कॉस्टिंग एंड एफएम। अगर ओल्ड कोर्स की बात करें तो एफएम है साथ में, और अगर न्यू कोर्स की बात करें तो सिर्फ और सिर्फ कॉस्टिंग है। और सर मज़े की बात यह है कि बहुत अच्छे रिव्यूज़ आ रहे हैं सर कॉस्टिंग एफएम जो मेरा सब्जेक्ट है, इसको लेकर बहुत बच्चों के अच्छे रिव्यूज़ आए कि सर हम लोग पेपर बड़े आराम से अटैम्प्ट कर पाए, बहुत अच्छा लगा हमें पेपर देखकर, आसान था। जब मैंने भी पेपर देखा तो it is an average paper. अगर मैं पेपर की बात करूँ तो एवरेज पेपर है सर, ना ईजी है ना मुश्किल है, एवरेज पेपर। अगर आप लोगों के कॉन्सेप्ट क्लियर हैं, अच्छी तरह से आप लोगों ने बेसिक्स के ऊपर काम किया है, तो आराम से आप लोग ये पेपर जो है वो अटेम्प्ट कर सकते थे, बहुत ईजिली अटेम्प्ट कर सकते थे पेपर, कुछ इतना नहीं था। बाकी थोड़ा बहुत तो सर ट्विस्ट देना ही देना है आईसीएआई ने, आ, हम लोग बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन जो है वो एक्सपेक्ट करते भी नहीं है आईसीएआई से, राइट। मज़े की बात यह थी कि सर उसमें दो तीन क्वेश्चन तो ऐसे थे कि जो डायरेक्टली मैंने यूट्यूब पे करवा रखा था सर, उसी में से आए हैं, डायरेक्टली क्वेश्चन उसमें से आए हैं, राइट। इसीलिए मैं हमेशा कहता था don't go for the quantity, go for the quality, and this is an affirmation to our belief that we have always stood for, that quality education need not be costly. ठीक है, मैंने यूट्यूब पे सर फ्री में पूरा के पूरा कोर्स डाल रखा है और बहुत सारे बच्चे जिन्होंने सिर्फ और सिर्फ उन वीडियो से पढ़ाई की है, जिन्होंने कोई मेरा पेड कोर्स नहीं लिया, कोई बुक्स नहीं ली है, कोई मेरा कोर्स और नहीं लिया, सिर्फ यूट्यूब वीडियो से पढ़ाई रही है, उनके रिव्यूज़ मेरे पास सबसे पहले आ रहे हैं कि सर हमारा पेपर जो है वो बहुत अच्छा गया और जो आपने पढ़ा रखा था यूट्यूब पे फ्री में पढ़ा रखा था उसी में से काफ़ी कुछ आया, राइट। और वही बता रहा हूँ कि सर उसी में से क्वेश्चन आ भी रखे हैं। मैं उसके ऊपर जो पेपर है उसके ऊपर मैं डिटेल डिस्कशन करूंगा एक अलग वीडियो में, राइट। इस वीडियो का जो मुद्दा है वो कुछ अलग है। वो क्या कि सर इस पेपर के बाद मेरे पास बहुत सारी क्वेरीज आ रही थी अलग अलग तरह से, क्या कि सर अब तीन पेपर हो गए हमारे, अब हमारे पास एक ऑप्शन जो हमें सामने दिख रही है वो ये है कि सर ऑप्ट आउट करें या ना करें अब जनवरी के लिए, opt out for January attempt. कुछ बच्चों ने कहा कि सर हमारा कॉस्टिंग का पेपर अच्छा नहीं गया तो क्या हम ऑप्ट आउट कर लें। कुछ ने कहा कि सर हमारा अकाउंट्स का नहीं अच्छा गया, लॉ और कॉस्टिंग का अच्छा गया, क्या हम ऑप्ट आउट कर लें अब। कुछ ने कहा कि सर लॉ का अच्छा नहीं गया, अकाउंट्स और कॉस्टिंग का अच्छा गया, क्या हम अब ऑप्ट आउट कर लें तीन पेपर के बाद। तो अब ध्यान से सुनना मेरा क्या व्यू पॉइंट है, मैं पहली डिस्क्लेमर दे रहा हूं।
ये मेरा एक पर्सनल व्यू पॉइंट है सब कुछ पूरी सिचुएशन एनालाइज करने के बाद कि आप लोगों को करना क्या चाहिए, क्या आप लोगों को ऑप्ट आउट करना चाहिए। अगर आपका एक भी पेपर अच्छा नहीं गया तो क्या आप लोगों को ऑप्ट आउट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, उसको ध्यान से सुनना। मैं तीन चार पॉइंट दूंगा, बस ज्यादा टाइम नहीं लूंगा। पहला पॉइंट ये है मेरा कि आप लोगों को इस बार अप्रॉक्सीमेटली वन ईयर मिला प्रिपरेशन करने के लिए। बिल्कुल सर, आप लोगों ने प्रिपरेशन की अच्छे से, आप लोगों ने अटेम्प्ट दिया, कैसा दिया वो अलग बात है। अब ये बताओ कि अब जनवरी में कितना टाइम है, one one and half month के आसपास का टाइम है जनवरी अटेम्प्ट के लिए, ठीक है। जो आप लोगों ने पिछले एक साल में पढ़ा वही चीज आप लोग अगले one to one and half months में पढ़ने वाले हो, राइट। क्या कुछ अलग पढ़ने वाले हो? नहीं सर, वही चीज पढ़ेंगे। तो क्या फायदा सर, अगर वही चीज पढ़नी है तो फिर जनवरी में ऑप्ट आउट करना क्यों है? अगर एक साल में हमने पढ़ के अभी अटेम्प्ट दिया तो अगले one to one point five month में भी तो वही पढ़ने वाले हैं, फिर फायदा क्या? कोई फायदा नहीं सर। दूसरी चीज सर, दूसरी चीज ये है कि क्या आपको कोई गारंटी है कि जो जनवरी में एग्जाम्स होने वाले हैं उनका डिफिकल्टी लेवल क्या रहने वाला है? उनका डिफिकल्टी लेवल क्या रहने वाला है? डिफिकल्टी लेवल इन जनवरी, क्या आपको लगता है कि जनवरी में एग्जाम्स इजी आएंगे इससे? मैं अभी तक का अगर एनालिसिस बताऊं आपका अपना, तो इंटर की बात करूं, मैं फाइनल की बात नहीं कर रहा, मैं इंटर की बात कर रहा हूं सर। इंटर में जो पहले तीन पेपर आए हैं वो एवरेज लेवल रहा है जो अभी तक सुनने में आ रहा है सर, कोई भी पेपर मुश्किल नहीं आया है। तो अगर आप लोग अब ऑप्ट आउट करते हो जनवरी में क्योंकि आप लोगों को लगता है कि आपकी अटेम्प्ट अच्छी नहीं है, राइट, तो आपको क्या गारंटी है सर कि जनवरी में जो पेपर है वो आसान आएगा? कोई गारंटी नहीं है। जनवरी में हो सकता है कि इससे भी मुश्किल पेपर आ जाए, फिर क्या करोगे? फिर सोचोगे काश हमने ऑप्ट आउट ना किया होता। और ये ऑप्ट आउट स्कीम तो सर इस बार मिली है, क्या आज तक कभी ऑप्ट आउट स्कीम मिली है? कभी भी नहीं मिली सर। तो जिस अटेम्प्ट में पेपर देते थे उसी में रिस्क लेते थे ना पूरा, तो वाई नॉट, अभी क्यों नहीं हम लोग रिस्क लेंगे? बिल्कुल लेना चाहिए, मेरे हिसाब से तो अभी लेना चाहिए सर। अगर एक पेपर गया, अगर आपको लगता है कि सर मेरी प्रिपरेशन थी ही नहीं, मेरे तीनों पेपर आ, मैंने अटेम्प्ट ही फोर्टी फिफ्टी मार्क्स के किए हैं, तब आप लोग ऑप्ट आउट का सोचो, ठीक है, तब आप लोग कर सकते हो। लेकिन अगर लगता है कि सर अकाउंट्स का अच्छा गया, लॉ का भी ठीक गया, कॉस्टिंग में सर ज़्यादा अच्छा नहीं गया, कुछ बच्चे कह रहे हैं कि सर हमने सिक्सटी सेवेंटी मार्क्स की अटेम्प्ट की है या एट्टी मार्क्स का अटेम्प्ट किया, तो that is a fair good attempt, ठीक है, उसमें फोर्टी मार्क्स आ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है सर, उसमें फोर्टी मार्क्स आ सकते हैं। ऐसा नहीं है कि अगर आप लोगों ने सिक्सटी सेवेंटी एटी का अटेम्प्ट किया तो उसमें फोर्टी नहीं आ सकते, उसमें डेफिनेटली आ सकते हैं, क्यों नहीं आ सकते, ठीक। तो इसलिए मेरे हिसाब से ऑप्ट आउट का मत सोचो। तीसरी चीज जो मैं कहूंगा, रिजल्ट टाइम। रिजल्ट टाइम का मतलब है कि सर जो जनवरी में अटेम्प्ट होगी, उसका रिजल्ट कब आएगा? उसका रिजल्ट अप्रॉक्सीमेटली मान के चलो कि सर फेब एंड या मार्च में जाकर उसका रिजल्ट आएगा। तो मई अटेम्प्ट के लिए भगवान ना करे अगर क्लियर नहीं होता जनवरी में भी, तो मई अटेम्प्ट के लिए कितना टाइम बचेगा आपके पास? कुछ भी नहीं बचेगा, right. This is another risk factor. Sir अगर आप लोगों ने जनवरी में ऑप्ट आउट करके रिस्क लेना है तो अभी क्यों नहीं रिस्क ले रहे हो? इट इट इज बेटर कि आप लोग अभी रिस्क लो। अगर एक पेपर खराब गया है, दो पेपर अच्छे गए हैं, तो अपने फोर्थ पेपर पे कॉन्सेंट्रेट करो, उसको बहुत अच्छा करने की कोशिश करो, सो that कि अगर आपका जो एक पेपर नहीं भी ठीक गया उसमें आप, आप लोगों के अगर 40 मार्क्स भी आते हैं तो बाकी तीन में इतने अच्छे मार्क्स आ जाएं कि उसका एग्रीगेट जो है वो 50% को क्रॉस कर जाए, राइट। उसका टोटल एग्रीगेट जो है आपका वो 200 क्रॉस कर जाए। So this should be the effort. Don't think about the opt out. Opt out scheme इस बार मिला है और ऑप्ट आउट स्कीम उस कारण से मिला है कि कोविड की सिचुएशन है। अगर आपको लगता है कि सर आपकी तबीयत ठीक नहीं है या घर में किसी की तबीयत ठीक नहीं है तो ऑप्ट आउट डेफिनेटली कर लेना चाहिए, उसमें कोई सर डबल चॉइस ही नहीं है, ठीक है। लेकिन अगर आप लोग ये सोच रहे हो कि सर पेपर अच्छा नहीं गया तो ऑप्ट आउट कर ले, this is not the right way according to me, right. This is my approach. बाकी आप लोगों को जैसे अच्छा लगे आप लोग घर पे बैठो, अपने पेरेंट्स से डिस्कस करो, because they are the best जज, राइट। अगर आपके पेरेंट्स सपोर्ट करते हैं आप उनसे डिस्कस करो कि ये मेरी सिचुएशन है, मुझे क्या करना चाहिए। But my personal view is, जो मैं अपने स्टूडेंट्स को गाइड कर रहा हूँ कि अगर पेपर नहीं भी अच्छा गया और आप लोगों ने अगर 60-70 की भी अटेम्प्ट की है ना तो गो फॉर इट, अगर 60 की भी की है तो भी गो फॉर इट, ठीक है। तो फोर्थ पेपर दो, don't think about the opt out. अपना फोर्थ पेपर की तैयारी इतनी अच्छी करो कि उसमें अपना कॉन्फिडेंस रखो कि हम लोग यस हम लोग बहुत अच्छे मार्क्स लेकर आएंगे। जो अगला पेपर आप लोगों का अब इनकम टैक्स एंड जीएसटी का, कि उसमें हम लोग बहुत अच्छे मार्क्स लेकर आएंगे। आप लोगों ने तैयारी की है सर, एक साल मेहनत की है, राइट। आप लोगों ने एक साल मेहनत की है और इस मेहनत के लिए हम इतना रिस्क जरूर लेंगे। आगे तो सर छह महीने मिलते हैं, आप लोगों को एक साल मिला है, छह महीने एक्स्ट्रा मिले हैं। अगर उसमें तैयारी नहीं कर पाए तो अगले एक डेढ़ महीने में क्या तैयारी कर पाओगे? कुछ नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो इसलिए this is my option, this is my view कि ऑप्ट आउट मत करो, don't think about the opt out. अगर पेपर बहुत अच्छा नहीं भी गया, मैं ये नहीं कहता कि सर आपका 100 मार्क्स की अटेम्प्ट होनी चाहिए, अगर आप लोगों ने 60-70 मार्क्स की अटेम्प्ट भी की है तो भी it is worth taking the risk and why not, right. We are chartered accountants, we are the future chartered accountants. हम लोग सीए के स्टूडेंट है सर, इतनी जल्दी तो हम लोग हार मानते नहीं हैं और ना ही हम लोगों को हार माननी है। अगले पेपर के लिए तैयारी ऐसी करो कि सर फोड़ दो, ठीक है। अगले पेपर में हम लोग 60 प्लस लेकर ही आएंगे। इंस्टीट्यूट जो मर्जी पूछ ले, हम लोग अपनी तैयारी ऐसी रखेंगे कि हम लोग बहुत अच्छा अटेम्प्ट करने वाले हैं, ठीक है।
तो दिस इज माई व्यू, बाकी आप लोगों की ऑप्शन है। और रही बात सर, मेरे पास बच्चे कह रहे थे कि सर पेपर डिस्कशन के बारे में, वो एक दो दिन में मैं डेफिनेटली पेपर डिस्कस कर दूंगा, थोड़े दिन में। अभी थोड़ा सा फोकस कर लो एग्जाम्स के ऊपर, ठीक है। अभी क्योंकि एकदम से मैंने पेपर डिस्कस किया तो एग्जाम से वो भटक ना जाओ आप लोग, तो लेट द एग्जाम्स फिनिश, उसके बाद हम लोग इमीडिएटली उसके बाद हम लोग पेपर डिस्कस करेंगे। uh, लेकिन येस, मैं एक चीज़ कह रहा हूँ कि uh, जो यूट्यूब पे क्लासेस थी उसका बहुत सारे बच्चों ने बेनिफिट उठाया है, और मेरी रिक्वेस्ट है आप लोगों से कि आगे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो इन, इनके बारे में, जो स्टूडेंट्स बेनिफिट ले सकते हैं। सर डायरेक्ट क्वेश्चन वहां से आए हैं, direct question, and most important thing is कि कॉन्सेप्ट क्लियर थे बच्चों के, पॉजिटिव व्यूज यही आ रहे हैं कि सर हमें कॉन्सेप्ट आता था आपसे पढ़ा हुआ, तो हम लोगों ने आराम से अटेम्प्ट कर लिया पेपर, कोई दिक्कत नहीं आई हम लोगों को, right. So this is my view. Wish you good luck for all the upcoming exams. एक ग्रुप दे रहे हो तो अगला जो फोर्थ पेपर है, और बोथ ग्रुप्स दे रहे हो तो अगले आने वाले सभी पेपर्स के लिए wishing you good luck, right. Will definitely discuss the exam also, costing का पेपर भी डिस्कस करेंगे, अभी न्यू कोर्स का एफएम इको का आएगा वो भी हम लोग डिस्कस करेंगे, don't worry about it, right. So my best wishes are always with you, go for the best option, all the best, thank you so much.